यादिगार पलो का मनमोहक साक्षी, नव यूगल की नई और पहली चॉइस, बेस्ट वेन्यू फोर एवरी ओकेशन, डेस्टिनिशन वडिंग, एलिगेंट डिजाइन एन एक्स्प्रेसब डेकॉर, एक्स्पिरिंस विद लग्जरी, लाफ लोरा, गड़ रोड, मेरत उत्रप्रदेश के तमाम जिलों में GSTV भाग छापे मारी की कारवाई को अनजाम दे रहा है, वेपारी अपनी दुकाने बंद कर, लाम बंद होकर सडकों पर विरोध कर रहे हैं, इसको लेकर उत्रप्रदेश वेपारी कल्यार बोर्ड के उपाध्याक्ष पुष्पदंत जै ने सीम योगी से मुलकात की है, उन्होंने कहा कि मुख्यमंतरी ने हमें अश्वास्त किया कि किसी भी वेपारी के साथ गलत नहीं होने दिया जाएगा, 40 लाग तक के टरन ओवर पर कोई टेक्स नहीं लिया जाएगा, अगर 40 लाग से उपर का टरन ओवर करते हैं तो उस पर टेक्स देना लाजमी होगा, इस विवाद की जड़ तक जाने के लिए हमारी समवादा ता पहुची मेरट के एडिशनल कमिशनर महेंदर पताप सिंग के पास, देखें उनसे मिली जानकारी बीते दिनों, जेस्टी को लेकर काफी विवाद चल रहा है, इसी के लिए आज हम आए हैं एडिशनल कमिशनर महेंदर पताप सिंग के बास, सर ये जो विवाद चल रहा है, जेस्टी को लेकर क्यों चल रहा है, ये पुरे तरक प्रदेश में देखा जा सकता है, काफी कि ये जाघू बाद नहीं है, ये सासन और मुख्याले कि निदेश के अंधार, जो व्यापारी पण्जयन सीमा के अंदर उनको लेआना है, इसी सम्झ में कारवाई की गहिए, जो पंजयन योग है, उनको पंजयन कार आएंगे, और जो पंजयन योग नहीं, उनके यह तो ब्यापारी प्रक अपनी सापसे इसको इंटरबूर धिकारी है या जो भी लोग बाजार में जा रहे हैं अर्य मिलेगे वह दो करोण साथ लाख रूपए का जो है कराँची लिए कवोर्ब करीब 12 करों करीब प्राप्त हुआ है तो इसी के समंग में यह कारवाई की गए थी बाकी आच्छा ऐसा है कि 40 लाग के उपर जो जो 40 लाग के सीमा ब्यापारी जो गुट्स वाले हैं और सर्विस के लिए 20 लाग की सीमा है तो हम लोग उसी के तृष्ट के कारवाई कर रहे है ऐसे ब्यापारी जो सीमा के अंदर आए उंको पंजी करए जाएगा और जो ब्यापारी उसके दियारे में नहीं आएगी उनसे हम लोग जवस्ति कोई पंजीय नहीं करा रहे हैं लेकिन अगर कोई ब्यापारी स्वता करना चाह तो एक लाग दो लाग जैसा भी वो उसको कर में करावंचन के प्रक्रण बहुत आएं गाजियाबाद मेरत में या हर जगा कुछ न कुछ मिला हुआ है वो सारे न्यूस पेपर्स में भी यह सारी चीजिया अच्छा मेरत बड़ सा बता सकते हैं यहां पर कितनी चोरी की गई है अभी तक जो है अभी तक मेरत में जो है हम लोग तो पंजेन के हिसाब से इसको देख रहे थे इसलिए करावंचन बहुत जाद है लेकिन इस बीच में जो भी करावंचन वाले व्यापारी मिल रहे हैं उनसे अभी तक हम लोग ने करिब साड़े बारा करोन पर दो करोन सात लाख रूपए का जो है करावंचित टेक्स हमको मिला हुआ है उस पर हम लोग करवाई करवा रहे हैं और करीब 17 लाख रूपए हम लोग ने जमा कराई इस अभ्यान के बीच में आपके मताबिक जो योगी सरकार का आदेश आया उसके बाद विवाद थमने की आशंका है थोड़ी बहुत तो कोई विवाद है ही नए कि और ब looq कि जैसे कापी भी विवाद है और वहां कि जो भी अवारे कर तन्तर में तो गुटा इस चीए की चीड़न है इस कोयों नहीं है हम लोग क्यों ऑनकि लूब कर रहे हैं और उसमान किसी वी विव्यापारी को कोई बी तकलिफ होना सु Small State अब धी अब देरे देरे उस पर ले रहे हैं अपने के जो है वो बीश सामने साहत में आए और टीम के साहत जाए अगर कोई दिकत होती तो हमें को बता है ठीके सर्बाद बहुत थन्यागाद अभी केने इतना ही हमारी वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक करें शेर करें और फर्स्ट्पाइट टीवी को सब्सक्राइब करना ना भूलें वर्दमान अचाडमी एंग्लिश मीडियम को एड़ुकेशनल सीनियर सेकंडरी स्कूल क्लासस फ्रम नसरी तो 12th smart classrooms, wifi, computer lab, advanced maths and science labs, well-stocked library, best environment for games, yoga and music, Vardaman Academy, Railway Road, Merak